नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि आप सरकार से विधवा पेंशन योजना, बुजुर्ग पेंशन योजना, divyang pension योजना, तलाकशुदा महिला पेंशन योजना, कुष्ठ अवस्था पेंशन योजना, यानी कि अगर आप सरकार से किसी भी एक पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। गवर्नमेंट का जो pension portal है वहाँ पर जो लिस्ट है उस लिस्ट में से सरकार ने अपात्र पेंशन धारकों का नाम लिस्ट में से हटा दिया है। अब आप भी अपना नाम चेक कर सकते हैं, कहीं आप भी अपात्र की श्रेणी में तो नहीं आ रहे थे। कैसे चेक कर पाएंगे, तरीका हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि आप कैसे लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। जैसे दोस्तों हमने अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है, आपको भी इसी प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन में या लैपटॉप में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आ जाने के बाद आपको सर्च करना है pension, P E N S I O N. दोस्तों इतना आपको सर्च कर देना है। सर्च कर देने के बाद दोस्तों आपको नीचे आ जाना है इस प्रकार से। देख रहे हैं दोस्तों आप, जैसे आप यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो दोस्तों आपको एक पोर्टल यहाँ पर दिखाई देगा, ये वाला देख रहे हैं दोस्तों आप, ये यानी कि S S P Y U P dot G O V dot in, आपको इस पर ही क्लिक कर देना है। दोस्तों हमने क्लिक कर दिया है। जैसे आप क्लिक कर पाएंगे तो आपके सामने दोस्तों यहाँ पर एक पोर्टल ओपन हो जाता है, जो यहाँ पर आपको लिखा मिल जाएगा एकीकृत सामाजिक pension portal. देख रहे हैं दोस्तों आप, आपको इस तरह से नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले जो दिखा लिखा मिल जाएगा वृद्धावस्था पेंशन। उसके बाद है यहाँ पर दोस्तों जो दूसरा पॉइंट है, यहाँ पर आप देखिएगा निराश्रित महिला पेंशन। दोस्तों यहाँ पर वे पेंशन धारक आते हैं जो विधवा महिला है और तलाकशुदा महिला पेंशन धारक हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आते हैं divyang pension धारक और दोस्तों लास्ट में एक पेंशन ये भी है कुष्ठ अवस्था पेंशन धारक। दोस्तों divyang pension योजना और कुष्ठ अवस्था पेंशन योजना दोनों ही अलग-अलग हैं। यहाँ पर हम आपको दोस्तों divyang pension योजना के बारे में बताते हैं एक एग्जाम्पल से, फिर आप इसी प्रकार से जो भी आप पेंशन का लाभ ले रहे हैं इसी प्रकार से तरीका आप समझिएगा, आप अपनी पेंशन चेक कर सकते हैं। जो लिखा है हमने इस पर क्लिक कर दिया है योजना के विषय पर ही। जैसे आप इस पर क्लिक कर पाएंगे दोस्तों आपके सामने कुछ अगला पेज इस तरह का ओपन हो जाता है। आपको नीचे स्क्रॉल आ जाना है और दोस्तों यहाँ पर आपको लिखा मिल जाएगा पेंशनर सूची 2021-22। जी हाँ दोस्तों अभी 2022 चल रहा है तो आपको इस पर ही क्लिक कर देना है।
जैसे आप इस पर क्लिक कर पाएंगे दोस्तों, आपके सामने कुछ अगला पेज इस तरह का ओपन हो जाता है। यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य में जितने भी जनपद है आपको अपने जनपद का चुनाव कर लेना है, आप जिस भी ज़िले में रहते हैं। जैसे दोस्तों हमने क्लिक कर लिया है, क्लिक कर देने के बाद हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है। यहाँ पर सबसे पहले आपको चुनाव करना है, यदि आप किसी ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले हैं तो आपको अपना विकास खंड का चुनाव कर लेना है, और यदि आप शहर में रहते हैं तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं शहरी क्षेत्र नगर निकास निकाय, यहाँ पर दोस्तों नगर निकाय आपको यहाँ पर चुनाव कर लेना है अपने नगर निकाय का। यहाँ आपको लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर हम आपको ग्रामीण के क्षेत्र के बारे में बताते हैं दोस्तों। एक एग्जाम्पल के तौर पर हमने किसी पर भी एक विकासखंड का चुनाव कर लेते हैं। हमने दोस्तों यहाँ पर चुनाव भी कर लिया है और हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है। इसके बाद जो भी आपका ग्राम पंचायत है, अपना ग्राम पंचायत का आपको चुनाव कर लेना है। हमने दोस्तों चुनाव भी यहाँ पर कर लिया है। चुनाव कर लेने के बाद हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है। यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों जो भी आपका गांव है, अपने गांव का आपको चुनाव कर लेना होगा। आपका जो गांव है आपका नाम आपको दिख जाएगा। उसके बाद दोस्तों इनके सामने जो ये क्वार्टर दिख रहे हैं, पहला क्वार्टर, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो आपको फोर्थ क्वार्टर में देखना है आपके गांव में कुल कितने पेंशनर्स हैं और इन pension में से आपको अपना नाम देखना होगा। हमने क्लिक कर दिया है। आपको इस तरह से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आप यहाँ पर आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आप सबसे पहले इस लिस्ट में अपना नाम देखिएगा, फिर अपने पति यानी का दोस्तों यहाँ पर अपने पिता का नाम देखिएगा, पिता पति का जो भी आपका नाम है आपको दिख जाएगा यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों आपकी जो pension का पता है, फिर यहाँ पर दोस्तों आपका कौन सा बैंक है जिसमें आपकी pension आती है, और दोस्तों आखिरी में यहाँ पर आपको लिखा मिल जाएगा ट्रांजैक्शन स्थिति, यानी कि जो pension है आपके खाते में पहुंची है या फिर नहीं पहुंची। यदि इस लिस्ट में से आपका नाम नहीं हटा गया तो दोस्तों समझ लीजिएगा जो आपकी pension है वह नहीं कटी है, आपको आगे भी लाभ मिलता रहेगा। लेकिन दोस्तों सबसे पहले जिन pension लाभार्थियों ने अपनी pension का अभी तक ekyc नहीं कराया है तो जल्द से जल्द अपनी pension का ekyc करा लीजिए और अपने बैंक में जाकर यदि आपने अपना आधार कार्ड और मोबाइल नंबर और यहाँ पर अपना पैन कार्ड जमा नहीं कराया है दोस्तों, जल्द से जल्द लिंक करा लीजिए, आपका सत्यापन हो जाएगा ताकि जो आपकी pension का खाता है सरकार द्वारा आपकी pension को खाते को अप्रूवल मिल जाए और आपके खाते में आने वाली जो किस्त है तीन हज़ार रुपये की आपके खाते में वह ट्रांसफ़र हो जाए। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, सभी सवाल का जवाब आपको दे दिया जाएगा। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।